मैं अरुण कुमार फोटोशॉप के एक और tutorial के साथ आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको फोटोशॉप में किसी भी इमेज को शार्पन कैसे करना है उसके बारे में पढ़ाऊंगा। ये जो शार्पनिंग की टेक्निक है किसी इमेज को शार्पन करने के लिए, तो ये मैं टेक्निक अपने दो तीन tutorial में कवर करूंगा। इसके पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री ट्यूटोरियल्स में मैं ये पूरा कंप्लीट जो है सेशन लूँगा। तो मेरे पास एक इमेज है, इस इमेज को मैं शार्प करना चाहता हूँ। इस इमेज में मैं जो एजेस हैं, उसके हेयर हैं जो स्पैरो के, उसको मैं शार्प करना चाहता हूँ ताकि हमें बहुत अच्छा रिजल्ट मिले। मैंने लेयर को सिलेक्ट किया, देन फिल्टर, फिल्टर में मेरे पास है शार्प, देन मेरे पास है unsharp mask. मैंने इस पर क्लिक किया तो मेरे पास एक dialog box ओपन हो गया है। इसमें हमारे पास तीन वैल्यूज हैं, अमाउंट, radius और threshold. तो सबसे पहले मैं इसको शार्पन करने के लिए हमारे पास जो वे है, तो मैं कैसे करूंगा इसे, तो मैं इसकी जो अमाउंट की वैल्यू है शार्पनिंग की, इसे मैं रखूंगा फुल, मैंने रखा 500। तो ये जो है radius, ये जो radius है किसी भी pixel का साइज होता है। हमें किसी pixel का साइज कितना रखना है हम उसको यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ पे अब pixel का जो radius है हमने वन रखा हुआ है इसकी वैल्यू radius की। तो इसकी वैल्यू को हम कैसे एडजस्ट करेंगे radius की वैल्यू को? अगर हमारे पास बहुत ही ज़्यादा ऑलरेडी इमेज में शार्पनिंग है तो उसकी हम वैल्यू कम रखेंगे, एक से कम रखेंगे। अगर हमारे पास बहुत ही ब्लर इमेज है तो उसके हिसाब से हम जो radius की वैल्यू है एक या 1.5, 1.2 ऐसे कुछ भी रखेंगे। ये जो इमेज है इसकी वैल्यू मैं रखूँगा वन। और ये जो एक प्रीव्यू विंडो है आप देख सकते हैं, जैसे इस पोर्शन का मुझे प्रीव्यू चाहिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली क्लिक करूँगा, और मान लीजिए इस पोर्शन का मुझे प्रीव्यू चाहिए तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली क्लिक करूँगा। तो मैंने इस पोर्शन पे क्लिक किया तो मेरे पास जो radius है यहाँ पे एक है। ये जो आप वाइट पोर्शन देख रहे हैं प्रीव्यू विंडो में, इनको हम हेलोज बोलते हैं, हेलो, H A L O। तो ये जो बहुत ज़्यादा शार्पनिंग का इफेक्ट आ रहा है, मैं इसलिए radius की वैल्यू रखूँगा 0.8। तो आप देख सकते हैं कि ये जो हेलो का इफेक्ट आ रहा है अब कम हो गया है। मैंने 0.7 पे ट्राई करूँगा इसे मैं, 0.7, then 0.6, it is 0.9 is okay. तो अब मैं अमाउंट की वैल्यू सेट करूँगा। अमाउंट हमें चाहिए 267 is better. आप देख सकते हैं कि अगर ये प्रीव्यू विंडो है, इसमें अगर मैं एक बार क्लिक करता हूँ तो हमें जो इसकी जो पुरानी इमेज है, जो ओरिजिनल इमेज है, उसको दिखाएगा। अगर मैं इसको रिलीज़ करता हूँ माउस के बटन को यहाँ से, तो इसका इफेक्ट क्या आ रहा है, इसका प्रीव्यू क्या है, तो वो हमें दिखाएगा। मान लीजिए मैं इस पोर्शन में चेक करना चाहता हूँ कि जो इफेक्ट आ रहा है क्या आ रहा है, तो इस डायरेक्टली मैं इमेज के ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ पे ये हमें वो वाला पोर्शन दिखाई देगा जो मैंने यहाँ पे क्लिक किया है। मान लीजिए इस पोर्शन में और इस पोर्शन में देख रहे हैं कि डिटेल्स बहुत ही अच्छी आ रही हैं। मैं इसकी वैल्यू थोड़ी और कम करूँगा, two forty seven it is okay. तो हमारे पास एक और वैल्यू है threshold. ये threshold की वैल्यू क्या होती है, इसको मैंने रखा अभी ज़ीरो। अगर ये इमेज है, आप ये इमेज देख रहे हैं, इस इमेज में ये स्पैरो है और बाकी जो पोर्शन है ब्लर है। अगर मैं इस इमेज को शार्प कर रहा हूँ तो उसके साथ ये जो बैकग्राउंड है वो भी शार्पन हो रही है। अगर मैं चाहता हूँ कि जो बैकग्राउंड है, जो ब्लर पोर्शन है वो शार्प ना हो, तो उसके लिए हम यहाँ पे threshold जो है एज ए मास्क काम करता है, तो उसको हम यूज़ कर सकते हैं। मैंने इस पोर्शन पे क्लिक किया, आप देख रहे हैं कि इस पोर्शन में हमारे पास, मान लीजिए मैंने इसकी वैल्यू रखी है अमाउंट की थ्री सेवेंटी सिक्स। आप देख रहे हैं कि ये जो ब्लर पोर्शन है, ये वाला ब्लर पोर्शन है, इसका प्रीव्यू हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो आप देख रहे हैं इस ब्लर पोर्शन में एक बहुत ही छोटे-छोटे जो हैं pixel नज़र आ रहे हैं, जो sharpness हमें नज़र आ रही है। तो इसको हटाने के लिए मैं threshold यूज़ करूँगा। मैंने इसकी वैल्यू रखी threshold की फाइव। आप देख रहे हैं कि ये एरिया अब स्मूथ होने लगा है। आ, इसके लिए मैंने रखी six, it is five okay. तो जो है अमाउंट की वैल्यू मैं एडजस्ट करूँगा। मैंने रखी थी टू फोर्टी, टू फोर्टी सेवन। तो अब देख रहे हैं कि ये जो ब्लर पार्ट है इमेज का, उसमें sharpness कम होने लगी है। मैंने इसकी वैल्यू अब छः पे ट्राई करता हूँ। It is okay for six. मैं अब इमेज को जूम करूँगा ताकि आपको इफेक्ट का अच्छी तरह से पता चल सके। मैंने इमेज को जूम किया, आ, मैंने और जूम किया इमेज को। ये हमारे पास जो ओरिजिनल इमेज थी उसका प्रीव्यू है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि शार्पनिंग देने के बाद इमेज में जो रिजल्ट आया है, देखिए कितना अच्छा रिजल्ट है हमें मिला है।
unsharp mask से। तो इस तरह आप शार्पनिंग टेक्निक को यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ दोबारा। ये हमारे पास ओरिजिनल image है, इसका प्रीव्यू है जो, इसको मैं और जूम करता हूँ। और इसका प्रीव्यू जो आया है शार्पनिंग टेक्निक यूज़ करने के बाद, ये इसका रिज़ल्ट है जो आपके सामने है। तो इस तरह आप unsharp mask को यूज़ कर सकते हैं। अमाउंट की वैल्यू आप सबसे पहले हाई रखिए, उसके बाद आप radius सेट कर सकते हैं। अगर हमारे पास ऑलरेडी image में रेजोल्यूशन बहुत हाई है, उसकी शार्पनिंग हाई है, तो उसकी वैल्यू हम एक या एक से कम रखेंगे। अगर image बहुत ब्लर है, उसकी वैल्यू radius के लिए हम 1.2, 1.3, 1.5 अप टू 2 रख सकते हैं। threshold हमें कब यूज़ करना है? threshold हमें तब यूज़ करना है अगर किसी image में कुछ ब्लर पार्ट है, वो भी शार्पन हो रहा है, तो हम उसकी threshold की वैल्यू सेट कर सकते हैं। जो ऑल image में ब्लर पार्ट है वो ब्लर रहेगा। तो अगर इसकी वैल्यू हम सिक्स रखते हैं, फाइव रखते हैं, according to your project, according to your need. तो इस तरह आप unsharp mask को यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसे ओके किया। तो फ्रेंड्स, आप इस तरह किसी भी image को शार्प कर सकते हैं। तो अगर मैं चाहता हूं कि अपनी जो शार्पनिंग की जो मैंने वैल्यू सेट की हैं उनको मैं इन फ्यूचर चेंज कर सकूं, उनमें कुछ अल्ट्रेशन कर सकूं। अगर मैं इस कमांड को डायरेक्टली चलाता हूं unsharp mask को, तो उसकी जो वैल्यूज़ है फिक्स हो जाती हैं किसी image के ऊपर। इन फ्यूचर मुझे लगता है कि वो अकॉर्डिंग टू माई प्रोजेक्ट नहीं है, अकॉर्डिंग टू माई नीड नहीं है, उनको मैं चेंज करना चाहता हूँ। तो अगर मैं उनको इस वे से करूँगा, उनको मैं चेंज नहीं कर सकता। मेरे पास एक बहुत अच्छा वे है अगर मैं उनको इन फ्यूचर चेंज करना चाहता हूँ। तो मैंने लेयर को सिलेक्ट किया, then I have filter, then convert to smart filters. मैंने इस पर क्लिक किया, मेरे पास एक dialog box open हो गया, मैंने इसे ओके किया। तो आप देख सकते हैं ये जो लेयर है, लेयर के पास एक बॉक्स ऐड हो गया है। It means कि ये smart object में कन्वर्ट हो गया है। तो मैंने इसे सिलेक्ट किया, then I will go to filter, then sharpen, then unsharp mask. मैंने इसकी वैल्यू है अब रखी है 500, जो radius है 0.9, threshold मैंने रखा है 6। मैंने ओके किया। आप देख सकते हैं कि इस लेयर के नीचे एक smart filter ऐड हो गया है। तो इन फ्यूचर आप इसे कभी भी चेंज कर सकते हैं। इसे चेंज कैसे करना है हमें, तो मैंने यहाँ पे जो unsharp mask है इसके ऊपर डबल क्लिक किया, तो ये दोबारा unsharp mask की जो वैल्यूज़ हैं, जो dialog box है वो ओपन हो गया। अब मैं इसे चेंज कर सकता हूँ। मैं अगर रखना चाहता हूँ 245 इसकी वैल्यू रखना चाहता हूँ, तो इस तरह आप smart filter का यूज़ कर सकते हैं। smart filter बहुत ही अच्छी कमांड है। इसके ऊपर मैं अलग से एक सेशन बनाना चाहूँगा, एक tutorial बनाना चाहूँगा। इन फ्यूचर मैं इसका tutorial भी यूट्यूब पे डाल दूंगा। तो अगर आप smart filter को, smart object को यूज़ करते हैं तो ये बहुत ही अच्छी कमांड है।
तो इस तरह आप किसी भी इमेज को शार्प कर सकते हैं, उसकी वैल्यू को अल्टर कर सकते हैं in future by using smart object smart filters. तो फ्रेंड्स, आप इस तरह smart filter का यूज़ कर सकते हैं। smart filter में कुछ और भी बेनिफिट हैं इसको यूज़ करने के लिए। जैसे इस इमेज को मैं, इस इमेज के ऊपर मैंने unsharp mask कमांड यूज़ की है। मैंने आपको पहला भी बताया, उसमें ये वैल्यूज़ फिक्स हो जाती हैं, मैंने आपको बताया। देन इसे smart object में कन्वर्ट कर लीजिए। smart object में कन्वर्ट करने के बाद जो मैंने इसके ऊपर स्मार्ट शार्पन का जो फिल्टर यूज़ किया, उसके बाद मेरे पास ये एक smart filter का जो मास्क है ये ऐड हो गया है। तो ये जो वाइट जो बॉक्स है ये एज ए मास्क यूज़ हम इसे कर सकते हैं smart object में, smart filter में। मैंने अगर चाहता हूँ कि ये जो स्पैरो का ये पोर्शन है, इस पोर्शन में मैं कहीं पे ब्लरनेस रखना चाहता हूँ, जैसे ओरिजिनल इमेज में जो सेटिंग है, तो मैं इसको सिलेक्ट किया मैंने smart filter को, देन मैंने ब्रश को चूज़ किया, सिलेक्ट किया मैंने, और मैं चाहता हूँ कि ये जो ये पोर्शन है इसको मैं जो ओरिजिनल इमेज में जो सेटिंग थी उसकी तरह रखना चाहता हूँ। तो मैंने इसको सिलेक्ट किया, वाइट पोर्शन को जो एज ए मास्क यूज़ कर रहा है फिल्टर के साथ, smart object के साथ, मैंने इसे सिलेक्ट किया। देन आप देख सकते हैं कि ये जो पोर्शन है ब्लर हो गया है, ये ओरिजिनल जो इमेज में सेटिंग थी वो आने लगी है और यहाँ पे एक ब्लैक पोर्शन ऐड हो गया है। तो इस तरह आप इस पोर्शन को smart filter के जो वाइट जो आ रहा है बॉक्स, इसको एज ए मास्क भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने कंट्रोल सेट किया। Then I have this two dots. मैंने यहाँ पे अगर आपको दिखाता हूँ करके, किसी भी smart object को हम उसमें ब्लेंडिंग ऑप्शन यूज़ करना चाहते हैं उसको कैसे यूज़ करेंगे। हमारे पास यहाँ पे दो डॉट्स हैं, मैंने यहाँ पे डबल क्लिक किया तो हमारे पास ये एक ब्लेंडिंग ऑप्शन का एक बॉक्स ओपन हो गया है। तो अब मैं इस स्पैरो को इस smart filter के through blend option blending option use करना चाहता हूँ, तो वो कैसे यूज़ करूँगा। मैंने इसके ऊपर जो है डॉट्स के ऊपर डबल क्लिक किया तो ये dialog box ओपन हो गया। तो मैं इसका जो है ब्लेंड मोड वो रखना चाहता हूँ ओवरले, मैं रखना चाहता हूँ सॉफ्ट ले, सॉफ्ट लाइट, और इसकी जो ओपेसिटी है मैं रखना चाहता हूँ It is seventy one. तो इस तरह आप किसी भी फिल्टर के साथ, किसी भी smart object के साथ मास्क को यूज़ कर सकते हैं और साथ ही उसकी जो ब्लेंडिंग ऑप्शन को भी यूज़ कर सकते हैं। अगर इस कमांड को मैं unsharp mask को विदाउट smart object यहाँ पे चलाता तो उसमें मैं कोई भी अल्ट्रेशन नहीं कर सकता था, ना ही उस पर कोई मैं मास्क को यूज़ कर सकता था और ना ही मैं वहाँ पे किसी ब्लेंडिंग ऑप्शन को यूज़ कर सकता था। तो इस तरह आप smart object को यूज़ करके बहुत ही अच्छी तरह अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। Thank you friends for watching this video. तो फ्रेंड्स मेरे पास एक और इमेज है, इस इमेज के थ्रू आपको मैं दोबारा unsharp mask की जो कमांड है उसके बारे में पढ़ा दूं ताकि आपको इसकी क्लैरिटी अच्छी तरह से हो जाए। मैंने एक इमेज ली, मैं फिल्टर पे गया, मैंने इसे smart object में कन्वर्ट किया, ये जो है smart object में कन्वर्ट हो गया है। Then filter में मैंने क्लिक किया, then sharpen, then unsharp mask. सबसे पहले मैंने इसकी वैल्यू रखी मैक्सिमम, और ये जो इमेज है इस इमेज में ब्लरनेस बहुत ज़्यादा है तो इसलिए मैंने इसकी जो वैल्यू है radius की वो रखी वन। तो इमेज में कुछ ब्लर पोर्शन भी है ऑलरेडी, ये जैसे बैकग्राउंड है जो ग्रास है, इसके लिए मैंने इसकी जो वैल्यू रखी है threshold की फाइव। threshold के लिए आपको दोबारा बता दूं कि किसी भी ब्लर पोर्शन में हम sharpness नहीं ऐड करना चाहते हैं तो हम यूज़ करते हैं threshold एज ए मास्क। तो आप देख सकते हैं कि इसकी वैल्यू मैंने 500 रखी और इसका जो वैल्यू है मैंने रखी वन radius की। मैं रखता हूँ अब 1.5 के साथ इसका एक्सपेरिमेंट करता हूँ। ये जो है 1.5 के साथ इसका जो रिजल्ट बहुत अच्छा आ रहा है। तो मैंने इसकी जो अमाउंट की वैल्यू है वो रखी है 250। इसका प्रीव्यू आप चेक कर सकते हैं, ये बहुत ही नाइस रिजल्ट आ रहा है। इन फ्यूचर मैं इसे चेंज भी कर सकता हूँ क्योंकि मैं इसे as a smart filter use कर रहा हूँ इस लेयर को। तो मैंने इसकी वैल्यू अब 270 के साथ में रखता हूँ, इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो हमारे पास ऑलरेडी इमेज थी, मैंने इसके बाद जो स्मार्ट शार्पन, smart filter और उसके बाद यूज़ किया, मैंने यहाँ पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं कि इसका जो रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो इस तरह आप unsharp mask के साथ उसकी अमाउंट, radius और threshold को की वैल्यू है उसको सेट कर सकते हैं और अपने प्रोजेक्ट में एक नई लुक और एक नई जान डाल सकते हैं। Thank you friends for watching this video. और आप मुझे फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, यूट्यूब पे फॉलो कर सकते हैं, आप मुझे मेरे ब्लॉग पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसका मैं लिंक बहुत ही जल्दी अपने यूट्यूब चैनल के साथ डाल दूंगा। Thank you friends for watching this video.